हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं BS Meena, वरिष्ठ प्रवक्ता, यांत्रिकी, तकनीकी शिक्षा विभाग, राजस्थान। साथियों, आज हम डिस्कस करेंगे सिंगल प्लेट क्लच में यूनिफॉर्म वियर कंडीशंस में फ्रिक्शनल टॉर्क कैसे ज्ञात किया जाता है। जैसे हम जानते हैं कि टॉर्क का जो विश्लेषण है वो दो दशाओं को मानकर किया जाता है, एक तो यूनिफॉर्म प्रेशर कंडीशन में और एक यूनिफॉर्म वियर कंडीशन में। तो जो समान दाब की तीव्रता है उसमें नई क्लचों के लिए सत्य है, क्योंकि नई प्लेटों के मध्य जो फ्रिक्शन लाइनिंग होती है उनकी घिसाई नहीं होने के कारण समान दाब प्राप्त होता है। और क्लच का कुछ समय जब प्रयोग करने के बाद जो उनकी जो प्रेशर इंटेंसिटी है, जो दाब तीव्रता है, वो समान नहीं रहती, क्योंकि घर्षण स्तर की जो आंतरिक सतह और बाहरी सतह के मुकाबले कम घिसती है। और जो घर्षण स्तर की जो बाहरी सतह और मुख्य प्लेट की सतह के मध्य, मुख्य प्लेट की सतह के मध्य अधिक गैप रहेगा, जबकि घर्षण स्तर की जो आंतरिक सतह है और मुख्य प्लेट के मध्य कम अंतराल रहता है। तो घिसी हुई सतहों को, जो घिसी हुई सतह है, इनको संपर्क में रहने के लिए आवश्यक है कि जो इनकी जो रेडियस है, त्रिज्या के सभी मानों के लिए समान घिसाई हो, यानी जो जितनी रेडियस है इनके लिए यूनिफॉर्म वियर होना चाहिए। अतः इस स्थिति में समान घिसाई की दशा है, जो सब्सटेंस है, वही सत्य होती है। तो यानी समान घिसाई से तात्पर्य है कि घिसाई की दर समान होने से है, तो घिसाई की दर घर्षण बल और उसकी घूमने की गति के समानुपाती होती है। अतः प्लेटों के जो एक चक्कर में जो घिसाई की दर है उसके घर्षण बल के समानुपाती होती है। तो आइए समझते हैं अपन, जैसे इसमें अपन जो डायग्राम देख रहे हैं, अपन पहले लेक्चर में भी इसको समझ चुके हैं, एक बार फिर थोड़ा सा देख लेते हैं। ये इसमें जो चालक फ्लेंज है, ये चलित फ्लेंज है, इनके मध्य में जो मेन प्लेट लग रही है, जो सिंगल प्लेट लग रही है, ठीक है, ये इनकी घर्षण सतह है। तो ये मेन प्लेट बीच में लगी तो इनके घर्षण सतह के दो जोड़े बनते हैं, ठीक है, एक तो चालक फ्लेंज के साथ और एक चलित फ्लेंज के साथ। ये जो डब्लू अपन ने मान लिया है एक्सेल थ्रस्ट है, T torque transmitted by the clutch, ठीक है, क्लच द्वारा जो टॉर्क ट्रांसमिट हो रहा है वो टी मान लिया है, और पी अपन ने जो इस पर प्रेशर इंटेंसिटी लग रही है, ठीक है, और आर वन अपन ने मान लिया है एक्सटर्नल रेडियस, जो फ्रिक्शन सरफेस के जो घर्षण सतह है उसकी एक्सटर्नल रेडियस, और आर टू अपन मान लिए इंटरनल रेडियस, और म्यू है कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है। तो जो जैसे आप साइड व्यू में देख रहे हैं, ये आर वन है बाहरी त्रिज्या, और ये are to है आंतरिक त्रिज्या। तो अपन एक एलिमेंट्री रिंग को कंसीडर करते हुए जिसकी रेडियस are और उसकी थिकनेस डी आर है, मानते हुए अपन इसका विश्लेषण करेंगे। तो जो एरिया जो फ्रिक्शन सरफेस है, जो रिंग के फ्रिक्शन रिंग है, उसका जो फ्रिक्शन सरफेस है, उसका जो एरिया क्या होगा? Two pi R D R ठीक है? तो इस पर axial force on the ring अपन मान लेते हैं डेल्टा डब्ल्यू तो वो क्या होगा? प्रेशर इंटू एरिया ठीक है? और प्रेशर कितना है? P into area two pi R D R ठीक है? तो axial force on the ring अपन ने माना डेल्टा डब्ल्यू इक्वल टू आ जाएगा P into two pi R D R अब अपन अगर टोटल एक्सल फोर्स की बात करते हैं तो इसको जो रिंग पर जो एक्सियल फोर्स लग रहा है, उसको इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है? और उसकी लिमिट होंगी R two to R one तो अपन को टोटल एक्सियल फोर्स प्राप्त हो जाएगा, ठीक है? इसी प्रकार जो एक्स जो फ्रिक्शनल फोर्स है रिंग पर डेल्टा एफ़ वो बराबर क्या होगा? Mu into mu into delta W ठीक है? तो डेल्टा डब्ल्यू कितना है? P two pi R D R तो ये हो जाएगा mu into P two pi R D R frictional force तो फ्रिक्शनल टॉर्क क्या होता है? फ्रिक्शनल टॉर्क होता है डेल्ट जो फ्रिक्शनल टॉर्क होता है फ्रिक्शनल फोर्स इंटू आर ठीक है? तो फ्रिक्शनल फोर्स कितना है? Mu into delta W mu mu delta W P two pi R D R ठीक है? सॉरी ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है म्यू डेल्टा डब्ल्यू है तो mu into P R two pi R D R ठीक है? तो जो फ्रिक्शनल टॉर्क क्या आएगा? डेल्टा एफ़ इंटू आर तो ये आ जाएगा mu P two pi R square D R तो जो टोटल फ्रिक्शनल टॉर्क अगर अपन को निकालना है तो फिर क्या है, इसका अपन जो फ्रिक्शनल टॉर्क जो रिंग पर है, इसको इंटीग्रेट कर देंगे और उसकी लिमिट्स होंगी R two to R one तो टोटल फ्रिक्शनल टॉर्क अपन को प्राप्त हो जाएगा R two to R one जो लिमिट्स है integrate of mu P two pi R square D R ठीक है। अब अपन जानते हैं यूनिफॉर्म वियर कंडीशन में जो प्रेशर जो है intensity of pressure inversely proportional to radius ठीक है, जो रिंग की रेडियस है उसके अंदर तो पी आर इक्वल टू क्या हो जाएगा? सी एक कांस्टेंट ठीक है तो यहाँ से पी बराबर क्या आ जाएगा? सी अपॉन आर ठीक है तो यहाँ पर जो है अब अपन को जो टोटल जो फोर्स है, जो total force acting on the friction surface ठीक है, जो एक्सियल फोर्स था तो रिंग पे तो एक्सियल फोर्स कितना था? P into two pi R D R ठीक है। जब टोटल फोर्स जो है फ्रिक्शन सरफेस पे वो क्या हो जाएगा? Inti integrate of friction force on ring तो इसका इंटीग्रेट कर देंगे P two pi R D R और लिमिट होंगी R two to R one ठीक है। तो यहाँ पर इस प्र, इस प्रकार और यहाँ पर जो है पी इंटू आर ये यहाँ पर क्या है? सी तो ये मान लिया two pi C D R ठीक है। तो इसका इंटीग्रेट किया तो क्या आ जाएगा? Two pi C आर, ठीक है, two pi C into U R और इसकी लिमिट्स है R two to R one. तो जो एक्सियल जो फोर्स है वो क्या आ जाएगा two pi C R one minus R two, ठीक है। और यहाँ से आप सी इक्वल टू रख सकते हो W upon two pi R one minus R two, ठीक है। अब अपन को टोटल फ्रैक्शनल टॉर्क निकालना है उस टोटल फ्रैक्शन शोर पे। तो टोटल जो फ्रैक्शनल टॉर्क रिंग पर कितना था, two pi mu P R square D R, ठीक है। अब अपन को कंप्लीट जो टोटल फ्रैक्शनल टॉर्क जो फ्रैक्शनल सरफेस पर पूरे पर निकालना है तो उसको इंटीग्रेट कर देंगे जो रिंग पर था उसको। तो two pi mu P R square D R को इंटीग्रेट कर दिया और उसकी लिमिट से R two to R one, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए जो P R equal to C है जो कांस्टेंट है, तो यहाँ पर टू पाई म्यू जो एक पी आर है वो सी रख दिया है, सी डॉट एक आर बचा आर डी आर, ठीक है। अब यहाँ पर इसका इंटीग्रल किया टू पाई म्यू सी ये बाहर आ जाएगा और आर का इंटीग्रेट किया तो ये आ गया आर स्क्वायर बाई टू और इसकी लिमिट है R two to R one, ठीक है। तो two pi mu C R one square minus R two square upon two आ जाएगा इस तरह, ठीक है। तो अब इसमें ये टू से टू कट गया तो ये आ जाएगा pi mu C R one square minus R two square. तो जो टॉर्क है वो बराबर आ गया पाई म्यू, ठीक है, और सी की वैल्यू क्या थी यहाँ पर W upon two pi R one minus R two, तो ये आ जाएगा W upon two pi R one minus R two रख दिया और ये R one square minus R two square. तो अपन R one minus R two square अपन जानते हैं A square minus B square बराबर होता है A minus B A plus B. तो यहाँ पर R one plus R two और एक R one minus R two, तो R one minus R two से तो आर ये कैंसिल हो जाएगा और पाई से पाई कैंसिल, ये क्या हो जाएगा half mu W R one plus R two, ठीक है। और यहाँ पर इसको फिर लिख सकते हैं जो टॉर्क बराबर म्यू डब्ल्यू आर, यहाँ पर आर क्या है मीन रेडियस मान लेते हैं, वो है R one plus R two by two, तो ये टी बराबर आ गया अपना म्यू डब्ल्यू आर। तो सिंगल प्लेट क्लच में क्या है two pairs of friction surface होते हैं, तो इसलिए इसको जो टॉर्क है ये आ जाएगा twice of mu W R, ठीक है। तो और मल्टीप्लेट क्लच होती है उसमें जो नंबर ऑफ पेयर्स हो N pairs of friction surfaces लेते हैं अपन, सपोज करते हैं मल्टीप्लेट क्लच में, तो यूनिफॉर्म प्रेशर कंडीशन से जो टॉर्क आ जाएगा वो आ जाएगा टी बराबर N two by three mu W R one cube minus R two cube upon R one square minus R two square, ठीक है। और यूनिफॉर्म वियर कंडीशन से टॉर्क आ जाएगा तो ये म्यू डब्ल्यू आर है तो एन म्यू डब्ल्यू आर, तो यहाँ पर एन क्या है जो नंबर ऑफ जो मेन प्लेट्स हैं इन ड्रिवन शाफ्ट, ठीक है। तो यहाँ पर एन बराबर होता है N one plus N two minus one, यहाँ पर एन वन क्या है number of main plates in driver shaft और N two number of main plates in driven shaft. तो इस प्रकार जो है इन प्लेटों की संख्या अपन ज्ञात कर सकते हैं। धन्यवाद।